हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। मैं टी आर और आप देख रहे हैं हमारा T R technical YouTube channel. इस वीडियो में दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है और ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज की इस वीडियो में दोस्तों बात करने वाले jnvu Jodhpur exam form 2022-23 के कैसे करना है फॉर्म फिलिंग, पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप, वो भी मोबाइल से बता रहा हूँ। दोस्तों बिना स्किप की वीडियो देखोगे तो आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ जाएगा और मैं फॉर्म फिलिंग का पूरा प्रोसेस वीडियो में बताने वाला हूँ, वो भी मोबाइल फ़ोन से, और खुद आप घर बैठे वो फॉर्म फिल कर दोगे। अगर आपको फॉर्म फिलिंग नहीं कर सकते हो घर बैठे तो इसके लिए मैंने व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन दे रखे और वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम है तो भी स्क्रीनशॉट आपको मेरे को भेज सकते हैं और मेरे से फॉर्म फिलिंग भी आप करवा सकते हैं। आज के इस वीडियो में पूरा प्रोसेस बता दूंगा कि आप फॉर्म फिल कैसे करना है। आप खुद घर बैठे लैपटॉप या मोबाइल से भर सकते हैं। आज मैं मोबाइल से आपको बताने वाला हूं कि हम खुद घर बैठे जो बी ए बी एड है, B S C B Ed regular student है, उनको फॉर्म फिलिंग का पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो सबसे पहले एक नोटिफिकेशन हमको मिल चुका है कि अंतिम तिथि क्या है और हार्ड कॉपी कब तक जमा करनी है, वो आपको मैं थोड़ा पढ़ के बता देता हूँ। उसके बाद फॉर्म फिलिंग का पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ। jay narayan vyas University Jodhpur का यहाँ पर आप नोटिफिकेशन देख सकते हो, आठ छः दो हज़ार तेईस को, आठ जून को नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो कुछ समय से इसके कॉलेज के नाम वहाँ पर शो नहीं हो रहे थे, इस कारण फॉर्म फिल का प्रोसेस मैं नहीं बता पाया। आज की इस वीडियो में पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ कि फॉर्म फिल करना कैसा। बात करें तो ये आठ तारीख से नौ तारीख नौ जून से फॉर्म फिलिंग शुरू हो चुके थे, लेकिन अभी जो वेबसाइट है अभी ऑफिशियल काम करनी शुरू हुई है और वहाँ पर कॉलेज के नाम शो होने शुरू हुए हैं। इसकी अंतिम तिथि बात करें दोस्तों तो यहाँ पर चौबीस जून तक आपको फॉर्म फिलिंग करना है और सत्ताईस जून तक आपको कॉलेज में हार्ड कॉपी जमा करनी है। उसके बाद अगर आप जमा कराते हो, आठ जुलाई तक फॉर्म फिल करते हो तो पचास रुपये आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे और ग्यारह जुलाई तक आप हार्ड कॉपी जमा कराते हो तो आपको अंतिम तिथि रहेगी और पचास रुपये ज़्यादा आपको शुल्क देना पड़ेगा। तो बस यही आपको जानकारी आपको ध्यान रखनी है। तो जो भी फॉर्म फिल कर रहे हैं वो हार्ड कॉपी टाइम पर जमा करा दे और फॉर्म फिलिंग जो स्टूडेंट अभी करना चाहते हैं वो चौबीस से पहले पहले फॉर्म फिल करके हार्ड कॉपी जरूर जमा करवा दे। तो सबसे पहले हम चलते हैं वहीं वेबसाइट पर और वहीं बाद उसके बाद फॉर्म फिलिंग का पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो हम आ चुके ऑफिशियल वेबसाइट पर और ऑफिशियल वेबसाइट पर जब भी आप, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, लिंक पर जैसे क्लिक करोगे तो आप वेबसाइट पर आ जाओगे। वेबसाइट पर आओगे तो इस तरह का डैशबोर्ड आपको दिखाई देगा, जहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर एग्जाम फॉर्म बाईस तेईस, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। एग्जाम फॉर्म बाईस तेईस पर क्लिक करना है। जो भी बी ए बी एड और B S C B Ed के स्टूडेंट के फॉर्म फिल करने उन पर उस सभी स्टूडेंट को यहाँ पर क्लिक करना है। दोस्तों मैं आ चुका हूँ, यहाँ पर बाईस तेईस पर क्लिक करता हूँ एग्जाम फॉर्म पर। इस तरह का डैशबोर्ड आपको दिखाई देगा, जिसमें यहाँ पर लिखा हुआ है user manual filling form exam. और उसके बाद जब नीचे आ जाते हैं तब हम यहाँ पर देख पाते हैं कि यहाँ पर तीन बोले तो लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। यहाँ पर मैं आ चुका हूँ for private student, for JNU campus student and for एफिलिएट कॉलेज स्टूडेंट और एक्स स्टूडेंट। जो रेगुलर कॉलेज रेगुलर स्टूडेंट है उन उन सभी को यहाँ पर क्लिक करना है। बी ए बी एड जो बी एस बी एड के फॉर्म फिलिंग करना चाहते हैं उन सभी को यहाँ पर क्लिक कर देना है। जो पहले जे एन यू वगैरह कैंपस के स्टूडेंट है वो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। जो प्राइवेट स्टूडेंट है वो फॉर्म फिलिंग करना चाहते हैं वो यहाँ पर फिलिंग कर सकते हैं। ज़्यादातर अभी स्टूडेंट यही फॉर्म फिल करें तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर जैसे दोस्तों क्लिक करोगे तो इस तरह का आपको डैशबोर्ड दिखाई देगा, जैसे आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर लिखा है click here click here regular examination form. जो अभी रेगुलर स्टूडेंट है वो यहाँ पर रेगुलर पर क्लिक करेंगे, बाकी जो फॉर्म फिल करना चाहते हैं वो यहाँ पर नीचे आपको दे रखे हैं ऑप्शन, वहाँ पर आप क्लिक कर सकते हो। मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और यहाँ पर रेगुलर पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करोगे इस तरह का आपको डैशबोर्ड दिखाई देगा। यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस तरह का डैशबोर्ड है वो आपको दिखाई देगा। यहाँ पर login user registration number and roll number. जो पहले स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, मैं जो सेकंड ईयर में फॉर्म फिल करना चाहते हैं वो यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करें। और जो स्टूडेंट अभी फर्स्ट ईयर में है, जो पहली बार फॉर्म फिल कर रहे हैं, वो यहाँ पर आपको क्लिक here registration number पर आपको क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आप दोस्तों जैसे क्लिक करोगे इस तरह का आपको डैशबोर्ड दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जहाँ पर आपको फॉर्म फिलिंग का पूरा प्रोसेस आपको मैं यहाँ पर अभी स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको आ, किस कॉलेज में आप पढ़ रहे हो, जहाँ पर आपका कॉलेज का नाम है, यहाँ पर आपको कहाँ से, जोधपुर में है, बाड़मेर में है, जालोर में है और पाली में है या जोधपुर रूरल में। जैसे कि मैं जालोर सेलेक्ट कर दिया। अब जालोर के जो भी कॉलेज, जो स्टूडेंट जालोर के जो भी कॉलेज हैं वो यहाँ पर लिस्ट शो हो जाएगी। अगर जो बाड़मेर पढ़ रहे हैं वो बाड़मेर सेलेक्ट करें, जो जोधपुर के रूरल वगैरह अदर जहाँ पर आपके कॉलेज जिस डिस्ट्रिक्ट में वो आपको यहाँ पर जिला सेलेक्ट करना है। आपका जिला यहाँ पर आपको सेलेक्ट नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका नाम फिलिंग करना है। मैं बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पर आपको नाम, फिर आपके नाम हिंदी में टाइप करना है और यहाँ पर कैपिटल लेटर में नाम फिल करना है। पिताजी का नाम, माताजी का नाम, उसके बाद आप अल्पसंख्यक यहाँ पर यस नो करना है। और उसके बाद आपको श्रेणी कौन सी है यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। ओबीसी है, बीपीएल है, जो भी है, एससी है, एसटी है, जो भी आपकी कैटेगरी है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर देनी है। उसके बाद आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल है फीमेल है। उसके बाद आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, आपका कौन सा स्टेट है। आप खुद मोबाइल से भर सकते हो, आप खुद नहीं भर सकते दोस्तों तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं, वहाँ पर मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैं आपका फॉर्म फिलिंग ऑनलाइन कर सकता हूँ। आप मेरे से व्हाट्सएप से अगर कॉन्टैक्ट करते हो तो मैं आपको बता सकता हूँ कि फॉर्म फिलिंग ऑनलाइन आपका कर सकता हूँ बोलूँ तो। उसके बाद आपकी जन्मतिथि और उसके बाद आपका धर्म और यहाँ पर आपका आधार कार्ड नंबर और यहाँ पर आपका ब्लड ग्रुप और आधार कार्ड नंबर। उसके बाद यहाँ पर आप क्या अनाथ हैं, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, फिर यहाँ पर आपको ऐसे ही छोड़ देना है।
और उसके बाद यहाँ पर सबसे सबसे पहले दोस्तों बात करें तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। मैं बताऊँ दोस्तों, यहाँ पर आपको वर्तमान सत्र, और मैं यहाँ पर आपको पूरा प्रोसेस ही बता देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर बाईस तेईस में सेलेक्ट कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर आपकी कौन सी डिग्री है, जैसे कि मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया अंडर ग्रेजुएट, और उसके बाद आपको रेगुलर, और आपको कौन से माध्यम से, हिंदी माध्यम या इंग्लिश माध्यम, तो मैं यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट कर देता हूँ। स्टूडेंट है वो हिंदी माध्यम है, हिंदी माध्यम से। यहाँ पर ऊपर उपाधि डिग्री बात करें तो आपका कौन सा कोर्स है, जैसे बी ए बी एड है या B S C B Ed है, जो भी है, जैसे मैंने बी ए बी एड का सेलेक्ट कर दिया। यहाँ पर आपको B A B Ed first year student, जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा सेलेक्ट कॉलेज। यहाँ पर सेलेक्ट कॉलेज पर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर सभी जो भी कॉलेज हैं वो यहाँ पर कॉलेज के नाम आ जाएंगे। जालोर डिस्ट्रिक्ट है, जैसे कि मैंने रामचंद्र कॉलेज सेलेक्ट कर दिया और यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ तो इंटीग्रेट बी एड यहाँ पर ये ऑप्शन आ चुका है। उसके बाद दोस्तों अकाउंट डिटेल है वो आपको फिल करनी है, क्योंकि कोई भी कभी भी प्रॉब्लम रहती है या अकाउंट में आपको यहाँ पर डिटेल देनी होगी तो आप अपना स्टूडेंट का खुद का अकाउंट दे सकते हो। और जैसे यहाँ पर आपके खाता धारक का नाम लिखना है या पिताजी का नाम है तो पिताजी लिखो, खुद की है तो खुद का भी लिख सकते हो। यहाँ पर अकाउंट नंबर लिखना है, यहाँ पर खाता धारक का नाम, अकाउंट नंबर, और यहाँ पर अगर पिताजी का तो यहाँ पर फादर पिताजी वगैरह यहाँ पर मैं बता देता हूँ। सेलेक्ट करना है आपको, सेलेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको वाइफ, सिस्टर, मदर, फादर या अदर जो भी है, अगर सेल्फ हो तो सेल्फ सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर नेम ऑफ बैंक कौन सा ब्रांच है बैंक की, यहाँ पर जैसे मैंने कोई भी बैंक सेलेक्ट कर दिया, एस बी आई है, जो भी है ऐसे आपको सेलेक्ट कर देना है और उस बैंक का I F C code डालना है। उसके बाद दोस्तों बात करें तो यहाँ पर आप यदि आप परीक्षा परिणाम, अगर आप अभी कुछ प्रॉब्लम है तो यहाँ पर आप सप्लीमेंट्री वगैरह आ रखी है यहाँ पर उसके लिए है, तो यहाँ पर येस नो सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर क्या स्टेटस है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो दोस्तों। और उसके बाद अगर येस करते हो तो यहाँ पर वो स्टेटस आएगा। उसके बाद यहाँ पर देखें, यहाँ पर आप देख सकते हो आपके टेंथ के मार्कशीट के रोल नंबर और उसके बाद सीरियल नंबर और आपने कब पास की है, यहाँ पर ईयर कौन सा है, दो हज़ार उन्नीस बीस या इक्कीस बाईस, जो भी आपका सेलेक्ट है। और यहाँ पर टेंथ जो भी जब भी पास करिए यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों ये पूरी डिटेल आपको सेलेक्ट करके यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है और रजिस्ट्रेशन पर जैसे क्लिक करोगे तो पूरी डिटेल आपको एक रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएंगे, वो आपको मैं आगे बताना हूँ। ये सारे फॉर्म है, डिटेल है वो मैं फिल कर देता हूँ, उसके बाद जो डिटेल आती है वो यहाँ पर आपको मैं बताने वाला हूँ। और यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर दोस्तों मैं बता देता हूँ कि एक मोबाइल नंबर है वो आप अपना सही देना, ताकि जो भी ओ टी पी वगैरह या आगे जो भी प्रोसेस रहेगा तो आप मोबाइल द्वारा एस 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 एम एस मिल जाएगा। तो मोबाइल नंबर जो भी शुरू हो या स्टूडेंट खुद के आप दे सकते हो।
दोस्तों मैं पूरी डिटेल है वो फिल कर चुका हूँ। कुछ भी प्रॉब्लम है दोस्तों आप चेक कर लेना और उसके बाद ये रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एक ऑप्शन मिल रहा होगा आपको रजिस्ट्रेशन, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो रजिस्ट्रेशन पर जैसे क्लिक करोगे इस तरह का आपको डैशबोर्ड दिखाई देगा, जहाँ पर आपको ये स्क्रीनशॉट लेना है और यहाँ पर आपके जन्म डेट और यहाँ पर आपके जो रजिस्ट्रेशन नंबर है यहाँ पर आपको शो होंगे, जो आपको आगे बहुत ज़रूरी होंगे, इसलिए स्क्रीनशॉट रख देना है, यहाँ कहीं आपको लिख देना है। और ये आपको वापस रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जब भी लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आपको जन्म डेट और ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपको क्लिक कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट क्लिक कर देता हूँ रजिस्ट्रेशन पर। तो बोले तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो चुका है स्टूडेंट का। मैं रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालकर लॉगिन पर क्लिक कर देता हूँ। आप भी अपने ऐसे ही रजिस्ट्रेशन नंबर और डाल के क्लिक करना है। अब मैं पूरा आगे प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ step by step, video skip मत करना, आपको पूरा समझ में आ जाएगा और खुद घर बैठे मोबाइल से फॉर्म फिल कर पाओगे। तो दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करोगे, रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के इस पेज पर आप, आप पहुँच जाओगे। और इस पेज, पेज पर जैसे ही आप पहुँचेंगे तो यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन डिटेल, एड्रेस, डॉक्यूमेंट और फिर उस रिजल्ट के बारे में पूरा फॉर्म है वो प्रोसेस फिलिंग करना होगा, फोटो डालना होगा, सिग्नेचर वगैरह डालने होंगे। और उससे पहले यहाँ पर दोस्तों मैं बता दूँ कि आपको यहाँ पर इसमें जो अभी रजिस्ट्रेशन किया है इसमें आपको यहाँ पर बता दूँ तो माता जी का नाम और पिताजी के नाम है वो हिंदी में लिखना है, बाकी कुछ नहीं करना और नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना है। वो मैं अभी, अभी जो नाम है वो मैं हिंदी में और इंग्लिश में लिख देता हूँ। इंग्लिश में लिखा हुआ है, दोनों का नाम हिंदी में लिख देता हूँ और उसके बाद आगे का नेक्स्ट पर क्लिक कर। तो यहाँ पर मैंने टेंथ और ट्वेल्थ की डिटेल की फॉर्म जो डिटेल थी वो फिल कर दी है। मैं यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देता हूँ। सेव पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर रिकॉर्ड सक्सेसफुली, उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर जैसे नेक्स्ट पर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एड्रेस सेलेक्ट करना है और पूरा एड्रेस है वो सही डिटेल आपको फिल करनी है। तो मैं यहाँ पर एड्रेस है वो फिल कर देता हूँ। तो दोस्तों मैं यहाँ पर जो एड्रेस डिटेल है वो फिल कर चुका हूँ और यहाँ पर मैं सेव पर क्लिक कर देता हूँ। सेव पर क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अगर आपको कुछ डिटेल में प्रॉब्लम है तो आप वापस प्रीवियस जाकर आप डिटेल सही कर सकते हो। और अगर आपको स्थायी पते में दोनों पता सेम है, स्थायी पता और परमानेंट, तो यहाँ पर सेम कर सकते हो। कुछ अदर है, है परमानेंट अलग है और स्थायी पता अलग है तो यहाँ पर आप अदर भी डाल सकते हो। सेम है तो यहाँ पर एक राइट लिखा हुआ है सेम एज द एबो, तो यहाँ पर आप सेम पर क्लिक कर सकते हो। डिटेल फिल करके आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करोगे यहाँ पर डॉक्यूमेंट के बारे में आपको पूछेंगे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले मैं बता दूं दोस्तों, यहाँ पर आपको फ़ोटो चूज़ करना है आपके स्टूडेंट का, तो जो भी सौ के बी से कम होना चाहिए। और उसके बाद यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आप देख साथ देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर है वो अपलोड करना है, हस्ताक्षर अपलोड करना, वो भी सौ के बी से कम होना चाहिए। और उसके बाद जो आपके पिछले वर्ष की मार्कशीट है, जैसे आपने अभी ट्वेल्थ के बाद बी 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 ए या B S C B Ed का फॉर्म भरा है तो आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट यहाँ पर आपको अपलोड करनी है।
वो भी 500 के बी से कम होनी चाहिए। तो ये डिटेल मैं अपडेट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देता हूँ और नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट की बात करें तो यहाँ पर आप J P G, P N G या पी डी एफ फॉर्मेट में यहाँ पर आप डाल सकते हो, उसमें आपको कोई इश्यू नहीं है। लेकिन जो ये के बी है वो आपको कुछ ऐप मिल जाएंगे यूट्यूब पर, गूगल पर या यूट्यूब पर कौन से रिसाइज़ करनी है वो देख के आप फ़ोटो की साइज़ भी कम कर सकते हो और मार्कशीट भी जो साइज़ है वो भी आप कम कर सकते हो। यहाँ पर मैं फ़ोटो, साइन और मार्कशीट है पूरे ईयर की अपलोड कर चुका हूँ और सेव पर करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। आप यहाँ पर सेव भी कर सकते हो व्यू मार्कशीट अगर आपकी अपलोड सही हुई है या नहीं हुई है, और साइन और फोटो आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। अब मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है कि विद्यार्थी द्वारा देख पा रहे होंगे ड्यू पेपर मार्क कॉलम में ऑप्शन सब्जेक्ट के दोनों पेपर अंक जोड़ कर लिखे। अगर किसी विद्यार्थी के अनिवार्य पेपर में कोई ड्यू है तो अंक नहीं भरे। अगर आपके यहाँ पर पेपर वगैरह में कुछ इश्यू है तो यहाँ पर अभी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है, यहाँ पर कोई इश्यू नहीं है। यहाँ पर मैं सेव पर क्लिक करके यहाँ पर डायरेक्ट मैं सेव पर क्लिक करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आप फॉर्म नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो एग्जाम फॉर्म पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको सब्जेक्ट चूज़ करने होंगे, जो सब्जेक्ट है वो आपके अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हो। मैं नेक्स्ट प्रोसेस में आपको सब्जेक्ट चूज करना करके बता रहा हूँ कि कैसे आपको सब्जेक्ट चूज करना है। तो अब यहाँ पर आपको पेपर सेलेक्ट करने हैं, जहाँ पर देख पा रहे होंगे एनी वन, आपको कोई भी लैंग्वेज का पेपर सेलेक्ट करना है और उसके बाद जो आपके मेन सब्जेक्ट है उसमें से तीन पेपर आपको सेलेक्ट करने होंगे। उसके दो दो आपके एग्जाम होंगे। और उसके बाद आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि जो भी प्रीवियस ईयर की प्रीवियस डिटेल आपने फिल करी है वो एक बार चेक कर लें। मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, सब कुछ आपकी जो डिटेल है, डिटेल है, आपके डॉक्यूमेंट वगैरह, आपके टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट डिटेल, आपका नाम, पिताजी का नाम, सारी डिटेल एक बार चेक कर लें, कोई मिस्टेक नहीं रहे। तो मैं पेपर कैसे सेलेक्ट करना है वो सेलेक्ट कर देता हूँ। जैसे कि मैंने एक पेपर यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया और यहाँ पर एक पेपर यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया और एक पेपर यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया और एक पेपर यहाँ पर, एक पेपर ऊपर और तीन पेपर नीचे मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर दिए। आप खुद ये पेपर सेलेक्ट करके यहाँ पर सबसे नीचे आपको लिखा हुआ है वेरीफाई पेपर, यहाँ पर वेरीफाई पेपर पर क्लिक कर देना। लेकिन उससे पहले आप अपनी जो प्रीवियस डिटेल है वो एक बार ज़रूर चेक कर लेना, क्योंकि वहाँ पर वापस अब जो डिटेल है वो अपडेट नहीं कर पाओगे। मोबाइल नंबर तो ज़रूर चेक कर लेना, क्योंकि वहाँ पर आपको डिटेल जो अपडेट है वो वहाँ पर मिलती रहेगी। तो मैं वेरीफाई पेपर पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर एक इश्यू आ रहा है कि कंप्लीट कैंडिडेट पर्सनल डिटेल, जो इश्यू है वो एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, कुछ डिटेल में प्रॉब्लम है वो चेक कर लेता हूँ एक बार। वेरीफाई पेपर पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सारे डॉक्यूमेंट है वो वेरीफाई हो जाएंगे जब आपकी पूरी डिटेल सही होगी। उसके बाद यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना। सबमिट पर क्लिक करने से दोस्तों ध्यान देना कि आपकी सारी डिटेल एक बार जरूर चेक कर लेना। मैं सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर you are you sure submit exam form after submission you can not modify personal address and document. Okay, मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर रिकॉर्ड सबमिट सक्सेसफुली, ओके पर क्लिक कर देता हूँ मैं। यहाँ पर आपका नाम, कॉलेज का नाम, आपके सब्जेक्ट एक बार वापस सेव करके यहाँ पर आप नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ।
उसके बाद आपकी पूरी डिटेल यहाँ पर आ चुकी है। अब कहाँ आपके कितने फॉर्म फिलिंग के फीस लगने वाली वो यहाँ पर दिखाई देगा। तो पूरी डिटेल आ चुकी है और सब कुछ सही है। मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ और पूरी डिटेल सही है, मैं नेक्स्ट पर और क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर देखें तो पेपर डिटेल आ चुके हैं कि इतने आपके यहाँ पर पेपर होंगे। ये पेपर में यहाँ पर एक बार स्क्रीनशॉट ले सक, ले सकते हैं आप, क्योंकि आगे आप काम आएंगे कौन कौन से पेपर होंगे। उसके बाद यहाँ पर कितने रुपए टोटल मिला के यहाँ पर चौदह सौ पाँच रुपये हो रहे हैं, जिस पे आप देख सकते हो कि यहाँ के exam fees, enrolment fees, marksheet, admit card fees और ऑनलाइन फीस टोटल मिला के यहाँ पर आपको चौदह सौ पाँच रुपये आपको पे करने हैं। मैं यहाँ पर I will not claim any refund examination for fees deposit by me, यहाँ पर मैं आगे पे पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर पे के लिए यहाँ पर ऑनलाइन या आप एस बी आई बैंक से या आई सी आई सी बैंक से आप कर सकते हो या ऑफलाइन भी कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर ऑफलाइन आपको बैंक से डेबिट वगैरह आपको चालान वगैरह कटाना पड़ेगा, वहाँ पर जाके कटाना पड़ेगा। इसलिए आप सबसे मेथड बढ़िया रहता है कि आप ऑनलाइन कर सकते हो। तो दोस्तों मैं I agree पर क्लिक करके I will पर क्लिक करके मैं पे नाउ पर क्लिक कर देता हूँ। और पे नाउ पर जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर देख ले कुछ इन्फॉर्मेशन आ रही है, नोट यू नोट करके लिखा आ रहा है विद्यार्थी यूपीआई से पेमेंट ना करे, यूपीआई पेमेंट में तकनीकी समस्या आ रही है, मतलब यूपीआई से आपको पेमेंट नहीं करना है। यहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू फॉर पेमेंट पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू फॉर पर क्लिक करके आपको नेट बैंकिंग से पेमेंट करने की कोशिश करनी है जहाँ तक हो सके, या आप डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से कोशिश करनी है आपको बैंक से। अगर आपको नेट बैंकिंग से कोशिश कर रहे हो, आपका आईसीआईसीआई बैंक नहीं है, एसबीआई बैंक है, अदर कुछ है, तो यहाँ पर अदर बैंक पर क्लिक करके प्रोसेस पे पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर एक बैंक ऑप्शन का ऑप्शन आ जाएगा और वहाँ पर आपसे एसबीआई बैंक सेलेक्ट करोगे तो वहाँ पर एसबीआई बैंक की यूपीआई जो आईडी है एसबीआई की, वहाँ पर डाल के आप पेमेंट कर सकते हो। तो सबसे ज़्यादा ये प्रोसेस सही रहेगा कि आप उसी से करें ताकि कोई प्रॉब्लम नहीं हो। और डेबिट कार्ड से भी आप यहाँ पर कर सकते हो, डेबिट कार्ड नंबर वगैरह डाल के पेमेंट कर सकते हो। तो उसके बाद यहाँ पर आपको दोनों रसीद हैं वो डाउनलोड करनी है। डाउनलोड करके आपको कॉलेज में हार्ड कॉपी में जमा करानी है, इनरोलमेंट नंबर और exam form, और तीसरी आपको जो फीस रसीद तीनों आपको अपलोड करके प्रिंट करके आपको कॉलेज में हार्ड कॉपी के रूप में जमा करानी होगी। तो दोस्तों मैं फॉर्म पूरा फिल कर चुका हूँ और जो फीस थी जो वो पूरी पे कर चुका हूँ चौदह सौ पाँच रुपये। अब यहाँ पर देख पा रहे होंगे मैं डाउनलोड पर आ चुका हूँ और डाउनलोड पर आपको exam examination form, e payment receipt and enrolment letter, ये तीनों लेटर आ चुके हैं। ये तीनों लेटर आपको प्रिंट कर देने और हार्ड कॉपी के रूप में आपको एक एक आपके पास रखनी है और एक कॉलेज में आपको जमा करानी है। टाइम आपको दे रखा है, उस टाइम के अकॉर्डिंग आप जमा करानी, वरना आपकी फीस ज़्यादा लग सकती है। Thank you for watching video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching video.